चीजों का। तो कृषि के जो प्रकार हैं, अलग अलग लोगों, जैसे मैंने बताया कि अलग अलग भाग देश के देखे जाएं तो वहां पर अलग अलग तरीके से कृषि तंत्र अपनाए गए हैं, किस तरीके से कृषि होगी, यानी कैसे एग्रीकल्चर होगा। जैसे प्रारंभिक जीविका निर्वाह कृषि, प्रारंभिक जीविका निर्वाह कृषि, यह है कर्तन दहन प्रणाली। कर्तन दहन प्रणाली का मतलब है कि स्लैश एंड बर्न, यानी आपने जब खेती कर ली उस जगह को आप जला दीजिए, उस जगह की जितनी भी आपको वनस्पति दिख रही है जला दीजिए और फिर आगे बढ़ जाइए, दूसरी जगह पे पहुंच जाइए। इसमें भूमि का एक छोटा टुकड़ा होता है, उसमें बहुत पुराने औजार, आदिम कृषि के औजारों का उपयोग होता है, जैसे लकड़ी के हल हो गए, डाव हो गया, लकड़ियों से खुदाई करते हैं। पूरा का पूरा जो परिवार है वो इसमें लगा होता है, परिवार या जो उनके परिवार यानी कि रिलेशनशिप में जो लोग हैं, समुदाय जिसे कहें, वो लोगों की मदद ली जाती है, किसी और बाहर के किसी को हायर नहीं किया जाता है। और ये कृषि खासतौर पे जो मानसून है, बरसात है, या जो जमीन है उसमें क्या उर्वरता है, उसमें क्या फर्टिलिटी है, और फसल उगाने के लिए जो बाकी पर्यावरणीय परिस्थितियां हैं वो अगर उपयुक्त है, उस पर बहुत निर्भर करती है कि किस समय क्या बोया जाएगा। तो इसे हम कहते हैं प्रारंभिक जीविका निर्वाह कृषि, सबसिस्टेंस FARMING है ये, सबसिस्ट अंग्रेजी में इसको सबसिस्टेंस सबसिस्टेंस FARMING कहते हैं। तो इसमें जो जीविका निर्वाह कृषि है, जीविका निर्वाह मतलब वो लोग अपनी जीविका के लिए या अपने केवल खाने के लिए, अपने केवल उपयोग के लिए इसको करते हैं, जो लोग कर रहे हैं। थोड़ा और आ जाए हम गहन जीविका कृषि पे, तो ये जो इस प्रकार की कृषि है वो वहां की जाती है जहां पर पॉपुलेशन डेंसिटी बहुत ज्यादा है, यहां जहां जनसंख्या बहुत ज्यादा है। तो इसका जो शब्द है गहन, गहन मतलब होता है कि एक्सटेंसिव, इसका मतलब यह है कि इसमें मेहनत बहुत ज्यादा लगाई जाती है, श्रम गहन खेती होती है और छोटे से जगह पे, छोटी सी जगह पे ज्यादा उत्पादन के लिए इसमें रसायन यानी जैव रासायनिक निवेश किया जाता है, अच्छी खासी इसमें इरिगेशन या पानी की उपलब्धता या सिंचाई कराई जाती है। तो ये होती है गहन जीविका कृषि। अब इनमें दोनों में अंतर यह है कि प्रारंभिक मतलब होता है कि इसमें पुराने जो चले आ रहे हैं अलग अलग लकड़ी के हल, यानी कि पुराने जो औजार या पुराने तकनीकों को का उपयोग होता है। गहन जीविका कृषि में गहन यानी बहुत एक्सटेंसिव, जीविका दोनों ही है, इसका मतलब दोनों ही अपने खाने के लिए की जाती है, किसी और के लिए नहीं की जाती। जो भी कृषि का उपयोग होगा या इसका जो उत्पाद होगा वो वही लोग खाएंगे जो इसे कर रहे हैं।
इसके अलावा होता यह है कि मान लीजिए एक ऐसी जगह है जहाँ पर पॉपुलेशन बहुत ज्यादा है, यानी या ये कहें एक परिवार में बहुत सारे लोग हैं, दस भाई हैं, आठ भाई हैं, दो बहन हैं, इतनी सारा अगर परिवार है तो एक ही छोटे से इलाके में खेती करता है, सभी लोग मिलकर करते हैं ताकि उनका पेट भर सके और ये नए नए तरीकों का जैसे जैव रासायनिक निवेश हो गया, सिंचाई का उपयोग करते हैं। ये हो गया अपने खाने के लिए, ये पुराने जमाने का की चीजें यूज करते हैं, ये नए जमाने की चीज यूज करते हैं। अब आते हैं हम वाणिज्यिक कृषि पे। अब जैसे मैंने आपको ये बताया ना, प्रारंभिक जीविका निर्वाह कृषि वो इस तरीके से स्लैश एंड बर्न होती है, मतलब जहाँ आपका काम हो गया, जहाँ आपने खेती कर ली उसको जला दीजिए, आगे बढ़ जाइए। तो ये खेती से क्या होता है, ये जलाने से क्या होता है, इसको मैं इस पे अभी आता हूँ, लेकिन इससे पहले हम कृषि के प्रकार पता कर लें। वाणिज्यिक कृषि, वाणिज्यिक कृषि क्या होती है? ये ऐसी कृषि होती है, इस प्रकार इस प्रकार की कृषि का जो एक मेन लक्षण है, प्रॉपर्टी है, वो ये है कि यहाँ पर बाकायदा निवेश किया जाता है, आधुनिक निवेश किया जाता है, जिससे जैसे मान लीजिए अच्छे बीज लाए जो अच्छी पैदावार करें, उर्वरक फर्टिलाइजर्स यानी कि जमीन को न्यूट्रिएंट देने के लिए रासायनिक उर्वरक का प्रयोग किया जाता है, कीड़ों से बचाने के लिए कीटनाशक कीटनाशकों का प्रयोग किया जाता है ताकि पैदावार ज्यादा हो, पैदावार ज्यादा हो। अब ये जो कृषि हो रही है वाणिज्यिक कृषि, ये इसलिए होती है ताकि इसको बेचा जा सके, इसलिए वाणिज्य आ गया, कमर्शियल कृषि हो गई है, मतलब बेचने के लिए, अपने लिए, अपने उपयोग के लिए नहीं है, ये बेचने के लिए। तो रोपण कृषि ले तो इसी वाणिज्यिक कृषि का एक प्रकार वाणिज्यिक, जैसे रोपण कृषि एक प्रकार की वाणिज्यिक खेती है। वाणिज्यिक कृषि का मतलब होता है आप जो भी चीज उगा रहे हैं, क्रॉपिंग कर रहे हैं, वो किसी को बेचने के लिए कर रहे हैं, यानी इससे आपको, आप अपनी जीविका चलाएँगे उस पैसे से जो आप बेच के कमाएँगे। तो रोपण कृषि इसी तरीके से एक वाणिज्यिक कृषि है जो बहुत लंबे चौड़े, बहुत लंबे चौड़े एरिया पे की जाती है और यहाँ पर एक ही फसल बोई जाती है, एक से ज्यादा फसल नहीं बोई जाती। तो ये कुछ चित्र पहले आपको मैं दिखा दूँ, इससे आपको और ज्यादा क्लियर हो जाएगा कि यहाँ कुछ अलग-अलग तरीके की खेती हो रही है। जैसे एक इंसान है जो लकड़ी का हल उपयोग कर रहा है और गाय बैल यूज कर रहा है, तो यहाँ पर इस, ये पुरानी तरीके की खेती हो गई। एक छोटे से इलाके में अगर बहुत सारे लोग लगे हुए हैं, बहुत छोटे से इलाके में गहन खेती हो रही है, तो उसे हम कहेंगे कि ये इस तरह की खेती हो गई, गहन जीविका कृषि हो गई। ये आपकी प्रारंभिक तरीके की होगी, प्रारंभिक जीविका निर्वाह कृषि हो गई। और यहाँ आप देखें लंबे लंबे इस पे अगर ये आप बिछाएँ, मतलब बहुत बड़ा अगर इलाका हो, जैसे तो यहाँ पर इसको मैं उस पर भी ला सकता हूँ, कह सकता हूँ कि ये गहन कृषि है क्योंकि बहुत सारे लोग लगे हुए हैं। लेकिन अगर मैं इस तरीके से समझाने की कोशिश करूँ कि बहुत लंबा ये बहुत बड़ा खेत है और एक ही तरीके की चीज उगाई जा रही है, और ये इसलिए उगाई जा रही है कि इसको बेचा जा सके, इसको हम कहेंगे वाणिज्यिक कृषि। वाणिज्यिक कृषि, इसमें रोपण कृषि एक इसका एक कहे भाग है।
तो इस तरीके की हमारे पास अलग अलग कृषि है, जैसे प्रारंभिक जीविका निर्वाह कृषि हो गई, ये कर्तन दहन प्रणाली है, जैसे मैंने बताया आपको कि जो प्रारंभिक वाली है इसमें जलाओ और आगे बढ़ो। अब ये जब जलाते हैं तो होता क्या है, इसका नाम मैं बता देता हूं, इसको हम कई जगह पे अलग अलग तरीके से इसका नाम लेते हैं। तो इसमें यह होता है कि जब आप ये जला देते हैं ना, तो ये जो घास वास जल गई ना, ये इस जमीन को कुछ दिनों में उर्वर बना देगी। बहुत ज्यादा उर्वर नहीं बना पाएगी, लेकिन कुछ ना कुछ उर्वर बना देगी। इसको हम फैलो लैंड कहेंगे, यानी कि इस परती जमीन, इसको छोड़ दिया गया है, आगे बढ़ गए, दूसरी जगह खेती की, फिर वापस इसमें एक साल में या छह महीने में वापस आ गए। इसीलिए इसको झूम, कई इलाकों में इसको झूम खेती कहा जाता है, स्लैश एंड बर्न तो कहा जाता है। जैसे अगर आप उत्तर पूर्वी राज्य में जाएंगे, असम, मेघालय, मिजोरम और नागालैंड में से झूम खेती कहा जाता है। मणिपुर में जाएंगे तो पामलू कहा जाता है। छत्तीसगढ़ के बस्तर जिले में और अंडमान निकोबार में इसको दीपा कहा जाता है। तो फिर से मैं बताना चाहूंगा कि ये जो है, एक जगह को साफ किया, खेती की, फिर उसके बाद जब जाना है वो आगे, खेती हो गई तो उस जगह को जला दिया। कर्तन दहन प्रणाली अलग अलग जगह में अलग अलग नाम इसके लिए जाते हैं। झूम खेती को अलग अलग इलाकों में जाएंगे तो अलग अलग आपको इसके नाम मिलेंगे, बहुत सारे नाम हैं। जैसे हमने बात कर ली गहन जीविका कृषि, एक और यहाँ पर चित्र आप देख रहे हैं कि यहाँ पर किस तरीके से इसको जला दिया गया है और जला के आगे बढ़ गए और फिर इसके बाद उर्वरता इसमें वापस आ जाती है। तो वाणिज्यिक कृषि की मैंने आपको बात बताई, वाणिज्यिक कृषि का क्या मतलब होता है फिर से समझेंगे इसको। वाणिज्यिक, अब ये इंपॉर्टेंट कृषि इसलिए हो जाती है क्योंकि इसमें सब चीजें आधुनिक यूज करते हैं, इसमें बीज हो गया या उर्वरक हो गया, कीटनाशक, सब ये उपयोग करते हैं। लेकिन अलग अलग जगह पे अलग अलग खेती को अलग अलग नाम दिया जाता है। जैसे मैं आपको बताऊं, हरियाणा और पंजाब में जाएंगे ना तो अगर चावल है, जिसे राइस कहते हैं, पैडी कहते हैं, तो हरियाणा और पंजाब में ये जो चावल की खेती है वो एक वाणिज्यिक खेती है। इसका मतलब इसका इसका कमर्शियल उपयोग है, मार्केट वैल्यू है, इससे आपको पैसे मिलेंगे इसको जब बेचेंगे। तो उड़ीसा में इसी चावल को आप वाणिज्यिक कृषि नहीं कह सकते, क्योंकि यहां उड़ीसा में आके ये एक जीविका फसल बन जाती है। ये लोग जो उगाते हैं वो अपने अपने पर्पस के लिए, अपने खाने के लिए, अपने परिवार के भरण पोषण के लिए करते हैं। तो लंबे लंबे चौड़े जो क्षेत्र होते हैं वहां पर रोपण कृषि होती है, और रोपण कृषि जो है एक आधार है। रोपण कृषि जो होती है ये उद्योग का भी आधार है। इसका मतलब जो भी इस रोपण कृषि से कच्चा माल या जो भी माल प्राप्त होता है वो उद्योग के लिए कच्चा माल साबित होता है। यानी जो भी रोपण कृषि से आप उगाएंगे वो एज अ कच्चा माल, एज अ रॉ मटेरियल किसके लिए जाएगा, वो उद्योग के लिए जाएगा। तो अगर मैं एग्जांपल लेना चाहूं तो चाय, कॉफी, रबड़, गन्ना, केला, ये बड़ी महत्वपूर्ण रोपण फसलें हैं। रोपण फसलें बड़े एरिया में की जाती हैं और इसका मार्केट वैल्यू होता है। असम और उत्तरी बंगाल में आ जाएं तो यहां पर चाय, कर्नाटक में अगर आ जाए तो वहां पर कॉफी, ये रोपण फसलें हैं। तो इनका जो उपयोग होता है, जैसे ये आप, मैंने अभी केले का नाम लिया, तो भारत के दक्षिणी भाग में ये केले की रोपण कृषि हो रही है।